तो आज मैं आपको बताओंगे दूद से बलाई और बलाई से फिर मक्षन और लसी बनाने का तरीका तो यह दूद है दो किलो दूद लिया तो इसको फ्लेम ओन कर दिया और तुले पचाहा दिया अब सिर्फ इसको बॉयल करना है तो बॉयल जैसे आता है और मेरी यह हैबिट है आप लोग कुछ नहीं डालते तो ना डालें लेकिन मैं जो हमेशा जो है इसमें थोड़ी सी सौंफ और थोड़ा सा यह खुश्क पुदीना यह लाजमी डालती हूं इससे हाजमा सही रहता है क्योंकि बच्चे दूद पीते हैं तो फिर इस वज़ा से जो है ना उनके लिए बैस रहता है तो आप कुछ ना डालें तो अगर डालना चाहें तो डालें एस यूविश तो अभी हम इसका बॉइल आने का वेट करते हैं दूद को बॉइल देते वक्त ऐसे थोड़ी दो तीन पार इसमें चमच्छ ला दीचेगा तो ऐसे जो है ना अगर ढूल करेंगे तो बॉइल औरेंज्वे रहां है और जूदक का लिए होता है अगर कुछ से बॉइल करना एंगर तो फाइडा करना पड़ते हैं तो उस सेहं बॉइल से मंक्छ बना लेता हैं हैं देसी गी बच्चों को दें लेकर फूता वैसे दूद्ध इस्तमाल करें जो बलाई उत्रा है वो ज्यादा फाइदा बन्द है बच्चों को अब दीवर्स के दूद्ध में बॉइल आ रहा है जड़ी से आंच धीमी कर दें अब यह देखें अब यह इसको नहीं ऐसे किया कि यह पहले अच्छे से उबाला ने दिया तो अब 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 आ गया अच्छे से पग गया या दूद्ध तो अब जो है आदे घंटे के लिए इसी पड़ा रहें देना बिल्कुल धीमी करती है लो फ्लेम पर पड़ा रहेंगा मैं उपर जाली देती है ताके जो है इसकी स्टीम बाहर निकलती रहे तो मिलते है आदे घंटे बात वीवर्स यह आदा घंटे से मैंने यह ऐसे धीमी आज पर रखा तक्रीबान इसको अब दो गहंटे लग जाने ठंडा होते हुआ तो मिलते हैं दो तीन खेंटों बात वीवर्स यह तीन खेंटे से मैंने दूद फ्रिज में रखा था अब अच्छे से ठंडा हो गया और यह इसकी उपर बलाई कम गया हम बलाई उतार लेंगे और बलाई ज तो यह आज भी डाल लेती हूं तो इसी तरह मैं दो से या तीन दिन की करके ना जमा करके तो इसको जाग लगा लेती हूं तो आप डेली भी कर सकते हैं एक दफा वाली भी कर सकते हैं आपने तो चाहिक को ग्रम करने के बाद माइक्रोवेब में ताके जो है ना ये थोड़ा सा जो है गरम जगा पे रहे या पिर आप ऐसे किए का कोई गरम शॉल या गरम कपड़े में लप्रेट के इसको रख दीचेगा तो अब सुबो हम इसकी जो है ना ये लसी बनाएंगे और मक्षन बनाएंगे जो मलाई को जाग लगा के रखे तो ये देखें ये हैं ये जो मैंने लगाई थी ये थोड़ी तरक के लिए मैं आदे गहंटे के लिए फ्रीजबर में रख दिया था ज्यादा थंडा नहीं करेंगे बस इसका मक्षा निकालने के लिए इसके तंप्रेचर का क्या रखना होता है अगर तो गर्मिया है तो हम इसके अंदर फ़्रीजबर में लगाता पाद कीमत Agako कि सोथा उलती गारा नहींぜदेख स्थाया है अगराम में यांदाए मक्षन याङडा क्याने में अगर घूपेड़ चिंघ में आचाब धूंक्ना टॉब करहां तो से बें overlap जाए ओसकно कि उसके उसका थांदों रखना तो फिल्क यह जो है ना इसकी वुजु गर्माइश थी नो खतम हो गी है अब यह लिया है ब्लेंडर तो इसको पहले वाश का लेना है इसके सूखे के अंदर नहीं डालना बलाई को अंदर जम जाएगी इसके साथ तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेते हैं पानी डाले अब इसको किसी भी बर्तन में इसे निकाल लूँगी और यह वाला बर्तन भी जो है यह घीला होना चाहिए कुश्क बर्तन के साथ ही लग जाता है अब दुबारा से यह वाला प्रोसेस करते हैं इसको भी वाश करके ऐसे और यह धकन को भी लगा हुआ है तो यह सारा अंदर डालेंगे इसके बाद इसको ऐसे ऐसे थोड़ी देर हिलाईएगा तो यह मखन जो है यह जुड़ जाएगा आपने हैंड्स को भी अच्छे तरा वाश कर लेने साबून के साथ गीले हैंड्स के साथ मखन बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा यह आपके सामने यह जो आपको हलके हलके जरात नजर आ रहे हैं यह वही है जो मैंने आपको बताया था कि मैं दूद को बॉयल करते हुए थोड़ी सी सौंफर पूदीना डालेती हूं तो कि मेरा बेटा भी दूद पीता है तो मैं कहती हुए उसका हाजमा सही रहा यह देखें यह हैंड के नमक डालें थोड़ा सा पानी डालें थोड़ा सा इसको डाइल्यूट करें और पी लें या फिर हम इसकी कड़ी बनाएंगे और इसके साथ ही यह देखें हमारा मखन का भी पूरा डबा जो है यह भर गया है इसको भी ऐसे बंद करके फ्रिज में रख लोंगी तो आप जा इसकी व।